एक समय की बात है एक सुन्दर से गाउं में नदी के किनारे एक जोपडी थी जोपडी में एक मुर्गी थी मुर्गी ने बारा अंडे दिये, दस अंडों में से प्यारे चूजे निकले, मगर दो अंडे ही रह गए कुछ समय बाल, मुर्गी अपने दो अंडों को जोपडी में ही छोड़ कर अपने चूजों के साथ खाना ढूणने निकली तभी उसके एक अंडे में से तूटने की अवाज आई, उसमें से एक प्यारा चूजा निकला बेचारा चूजा, अपनी मा को ढूणने लगा, वे बहुत दुखी हो गया उसने सोचा कि अब मैं अपनी मा को ढूणनूंगा और वे अपने परों को हिलाते हुए अपनी मा की खोज में निकल पड़ा अपनी जोपडी से बाहर निकलते ही उसे घास चर्ती गाए दिखती है चूजा वे गाए को बहुत उचसुकता से देखता है और कुछ ही देर में वे गाए चूजे से पूछती है कि तुम किसे ढूण रहे हो मासूम सा चूजा बोला क्या तुम मेरी मा हो गाए को दया आई और वे बोली मुझे देखो मैं कितनी बड़ी हूँ तुमारी मा तो मुझसे बहुत चोटी होगी ओ तो मेरी मा आपसे चोटी है चूजा बोला और अपनी मा की खोज पर निकल पड़ा कुछ देर बाद चूजे को एक घास खाती हुई बकरी दिखी वेह उस बकरी के पास जाता है और कहता है तुम गाए से कद में छोटी हो क्या तुम मेरी मा हो बकरी बोली हाँ मैं गाए से तो छोटी हूँ मगर देखो मेरे चार पाउ है तुम्हारी मा के तुम्हारी तरह दो पाउ और पंक है बेचारा चूजा फिर से बहुत उदास हुआ और खोज पर निकल पड़ा कुछ देर चलने पर उसे काई काई की अवाज आई वह था एक कववा चूजे ने बकरी की कही बात याद की और कववे से पूछा तुम्हारे दो पैर और पंख हैं क्या तुम मेरी मा हो? कववा बोला हाँ मेरे दो पैर और पंख हैं पर मैं तुम्हारी मा से ज़ादा उपर और बहतर उड़ सकता हूँ और तुम्हारी मा का कद मुझसे बड़ा है और उनके पाउं भी मेरे पाउं से बड़े हैं और वह काई काई नहीं करती चूजा बहुत नाराज हुआ और कववे को उसे देख कर दया आ गई वह बोला नाराज मत हो दोस्त थोड़ा आगे जाओ तुम्हें अपनी मा मिल जाएंगी कववे की बात सुनके चूजा प्रेरित हो गया और खोज पर चल पड़ा फिर उसे क्वाक क्वाक करती हुई बतक दिखी जिसे देख के चूजा बहुत खुश हुआ वे मा मा चिलाता हुआ बतक की ओर दोड़ा बतक यह देख के हैरान रह गई तुम इतनी हैरान क्यों हो मैं तुम्हारा ही बच्चा हूँ चूजा बोला अरे नहीं बेटा मैं तुम्हारी मा नहीं हूँ बतक बोली यह सुनते ही चूजा रोने लगा और सोचा कि अब वे अपनी मा को कभी ढूण नहीं पाएगा बतक भी उदास हो गई और बोली तुम रो क्यों रहो बच्चे चूजा उसे अपनी कहानी सुनाने लग पड़ा फिर बतक बोली बेटा तुम क्वाक क्वाक नहीं करते तुम्हारी मा कुकुडुकु बोलती है तभी एक कबूतर पेड़ पर बैठा यह सब सुन रहा था और उसने चूजे की मदद करने का सोचा और चूजे के पास आया तुम इस तालाब के किनारे जाओ वहां तुम्हें शायद अपनी मा मिल जाए कबूतर बोला चूजा कबूतर की बात महनते हुए निकल पड़ा और कुछ ही देर में उसने कुकुडुकु कुकुडुकु की अवास सुनी वहें उस अवास का पीछा करते हुए दोड़ा फिर उसने एक मुर्गी को देखा जिसके दो पैर कववे से बढ़े थे और कुकुडुकु भी सुना उसने तो सोच लिया कि ये उसी की मा है और मा, मा पुकारता हुआ भागा मुर्गी ने ये सब सुना और अपने चूजे को पहचान लिया उसने चूजे को अपनी ओर आने को कहा और उसे अपनी बाहों में ले लिया और वे उसे प्यार से संतुष्ट करने लगी मुर्गी बोली, तुम इस जोपड़ी के बाहर क्यों गए मैं तो सब के लिए खाना लेने गई थी